हाईलो गाईज परकूंट दीजमडी दीज तो गाईज आज हम बात करेंगे हल्क की सोलो मुवी से रिलेटिव अपडेट के बारे में यह अफिशली अपडेट दिया है मार्क रफेलो उन्हें कल के दिन जी हाँ मार्क रफेलो चाते हैं कि हल्क जो 2012 की एविंजर्स मुवी में आया था डिरेक्ट ऐसे नहीं आना चाहिए पहले हल्क की एक सोलो मुवी होनी चाहिए तब जाके हल्क को मुवी के अंदर कैमियो अपरेंस या फिर टीवी सीरीज में डालना चाहिए क्योंकि 2012 बार है कि एविंजर्स में डिरेक्ट आना हल्क का उन्हें अच्छा नहीं लगा घर पे बैठी हुए कोरोना वाइस चला उनकी दिमाग में कोई आइडिया आया कि हल्क को कैसे टैम लान में डाला जाए और उन्हों ये बात मावा स्टूडियो से शेयर करी पर मावा स्टूडियो डारेक्ट हल्क को लाना चाते हैं सी हल्क टीवी सीरीज में जिसका प्रोडेक्शन इस्टार्ट होने वाला है समर के महिने में जी हाँ पर अभी तक डेट कंफर्म नहीं हुए कि ये कब रिलीस होगी और शी हल्क जो कैरेक्टर है वो काफी कमाल का है और इंक्रेडिबल भी है अब वो कैसे बनती है या कैसे उसकी ओरजिन स्टूरी दिखाएंगे टीवी सीरीज में अभी ये ऐसे कुछ कुछ कंफर्म वाला है तो गाइस मैं तो काफी जादा एकसाइड़ हूँ और अगर बात करें रैगनौक की जिसमें की हल का पूरा अच्छी खासा एक पार्ट था तो वो भी बहुत कमाल का था बर मार्क रफेलो इसी चीज़ से काफी जादा परिशान दे उनका कहना है और उनके मन में ए कि मार्क रफेलो को ये आडिय कैसा काम करता है और आने वाले फीचर में क्या मावल स्टूडियो इस प्रोजेक्ट को लेकर सीरियस होगा या नहीं मुझे कमेंट शेक्स में ज़रूर बताना पर देखते हैं भाई क्या होता है इन फीचर तो गाईस आज के लिपस इतना ही थैंक वर वचिंग थीचर वर वचिंग टिस वीचर वीचर वाई